हेलो गाइस, मेरा नाम है सूरज और आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दिन दुनिया से और अपने दैनिक जीवन से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोज़ मैं आप लोगों तक पहुंचाता रहता हूं। लॉकडाउन ख़त्म होने की जो प्रक्रिया है वो दो तीन महीने पहले ही ख़त्म हो चुकी है अपने देश में। तो क्या हो गया है कि लोग लापरवाह हो गए हैं। उनको ऐसा लग रहा है कि कोरोना का जो ये महामारी थी, ये जो पेंडेमिक कोरोना की जो थी, ये ख़त्म हो गई है, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। हम लोग क्या है कि मिस्टेक कर रहे हैं, हम लोग लापरवाह हो रहे हैं अपने जीवन में। हमें पहले के जैसा ही सतर्क और सावधान अब भी रहने की आवश्यकता है। अभी तो केवल वैक्सीन आई है और वैक्सीन का तो अभी पूरी तरह से डिस्ट्रीब्यूशन भी नहीं हो पाया है अपने कंट्री में। तो जहाँ जहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो पाया है और जहाँ जहाँ पे अभी भी ये डिस्ट्रीब्यूशन की प्रोसेस जारी है, तो वहाँ पहले से तो है ना पेंडेमिक। वो तो जब पूरी तरह से वैक्सीनेशन हो जाएगा हर जगह, तब जाकर के ये उम्मीद कर सकते हैं कि अब खतरा टल गया है। लेकिन जब तक पूरी तरह से चारों तरफ डिस्ट्रीब्यूशन अच्छे से नहीं हो जाता, एक एक जने तक नहीं पहुंच जाती, तब तक हम लोगों को सावधान रहने की ज़रूरत है। और अभी साल, दो साल, चार साल अगर सावधानी बरत ही लें तो क्या दिक्कत है? कुछ खास करना तो है नहीं। सैनिटाइज़र का उपयोग करना है, मास्क लगाना है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है, और क्या करना है, बाकी आप अपना काम कीजिए। अभी कल ही की बात है, एन एम सी एच पटना में एक फाइनल ईयर का student, M B B S final year का स्टूडेंट कोरोना के इन्फेक्शन से मर गया। उसको चौबीस तारीख के, अभी कुछ दिन पहले की बात है, चौबीस तारीख को उसको मतलब सर्दी खांसी जुकाम जैसी आ, हालत हो गई थी, वो थोड़ा बीमार सा हो गया था, तो उसका R T P C R sample लिया गया और उसकी हालत ख़राब थी, तो थोड़ा बहुत मेडि-, मेडिकेशन करके वो मतलब कॉलेज से घर चला गया। अब आ, उसके कुछ दिन बाद ही उसका रिपोर्ट पॉजिटिव आता है और उसके बाद उसके अगले दिन ही, यानी संडे को जैसे उसका रिपोर्ट पॉजिटिव आया, मंडे को उसकी डेथ हो गई। और जैसे ही अचानक से ये खबर कॉलेज में आई कि उसकी डेथ हो गई है, क्यों? क्योंकि जो आ, सैंपल दिया गया था उसके जांच से पता चला कि उसको कोरोना था, तो अफरा तफरी मच गई पूरे आ, क्या बोलते हैं कॉलेज में। नौ लोग उसके कांटेक्ट में थे, नौ बच्चे वो भी एमबीबीएस स्टूडेंट ही थे, उनको भी आ, ये कोरोना की इन्फेक्शन हो गई। उनमें से दो जनों का निजी अस्पताल में ही आ, क्या बोलते हैं कि इलाज चल रहा है, बाकी सारे लोग Isolation में हैं।
तो इस चीज़ को सीरियस लेने की ज़रूरत है। लापरवाह ना हो, बेपरवाह ना हो, अपने बच्चों को, अपने रिलेटिव को, सबको ये अच्छे से हिदायत कर दीजिए कि अभी कोरोना टला नहीं है, बस केवल लॉकडाउन हटा है। लॉकडाउन कब तक रहता है यार? इतनी लाइफ इफ़ेक्ट हो रही थी इस कोरोना के लॉकडाउन के कारण। लेकिन वो तो हमारे लिए गवर्नमेंट ने की है कि चलो थोड़ी राहत दे देते हैं पब्लिक को। एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स वगैरह इधर रिसेंट अभी तक बंद थे बच्चों के लिए, क्योंकि क्या है कि कोरोना की बीमारी जो है या तो बूढ़ों को ज़्यादा अफेक्ट करती है जो ओल्ड एज पीपल हैं, या फिर ये बच्चे जो आठ दस साल के नीचे होते हैं उसको ज़्यादा इफेक्ट करती है। क्यों? क्योंकि इन दोनों में इम्यून सिस्टम बड़ा कमज़ोर होता है और जिस जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमज़ोर होगा ये महामारी उसको ज़्यादा इफेक्ट करेगी। और ये छुआछूत वाली बात है कि मतलब ऐसे ही स्प्रेड होती है। तो ये मास्क लगाने में क्या प्रॉब्लम है? ये इस मास्क को लगाने में क्या प्रॉब्लम है? कोई प्रॉब्लम है क्या? मास्क को लगा के रखिए, अपने आप को सोशल डिस्टेंसिंग जैसे पहले मेंटेन करते थे वैसे ही मेंटेन कीजिए। और अभी भी सतर्क रहने की ज़रूरत है, अभी भी सावधान रहने की ज़रूरत है। अगर आप सावधानी नहीं करेंगे तो आपके साथ भी अनहोनी हो सकता है। इसलिए मैं बार-बार आग्रह करता हूँ कि आप लोग भी सावधान रहें और जहाँ तक हो सके अननेसेसरी अब भी बाहर नहीं जाएं, नए-नए लोगों से नहीं मिलें, नई-नई जगहों पे नहीं जाएं, क्योंकि वैक्सीनेशन अभी पूरी तरह से हुई नहीं है। जहाँ जहाँ पे नहीं हुई है वहाँ वहाँ पे पेंडेमिक अभी भी पहले जैसा ही है। होप आप लोग इस चीज़ को समझेंगे और अमल करेंगे मेरी बातों पर। Thank you very much.